Hello everyone, welcome back to Chhaya Learning Centre. आज के लेक्चर में carbon and its compound को कंटिन्यू करते हुए NCERT question answers हम discuss करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका, what would be the electron dot structure of carbon dioxide which has a formula CO2। तो CO2 का आपको क्या बताना है, डॉट स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करके दिखाना है। तो कैसे करेंगे, carbon, एक ऑक्सीजन यहाँ पर और दूसरा ऑक्सीजन यहाँ पर। Carbon का एटॉमिक नंबर क्या होता है बेटा आपका, 6 होता है। तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या बनेगी, 2,4। तो आउटर मोस्ट शेल में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, 4 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो 1 2 3 and this one is 4। Oxygen का एटॉमिक नंबर 8 होता है, तो यहाँ पे इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या बनेगी, 2,6। आउटर मोस्ट शेल में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, 6 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो 1 2 3 4 5 6। सिमिलरली यहाँ पर 1 2 3 4 5 एंड 6। अब आप यहाँ पे देखो कि यहाँ पे ये दो दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर रहे हैं, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, ये दो दो इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। तो इन दोनों के बीच में कैसा बॉन्ड बनेगा, डबल बॉन्ड फॉर्म होगा। ठीक है, तो इस तरह से ये आपको क्या करना है, ये स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करके दिखाना है और ये कंप्लीट इस तरह से ऐसे डन। तो इस तरह से आपको ये स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करके दिखाने हैं। तो अब आप इसको काउंट करके देखिए, ऑक्सीजन के 8 हो चुके हैं, 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8। अगेन यहाँ पे भी कंप्लीट हो चुके हैं। और carbon के देखिए 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8। तो इनकी जो आउटर मोस्ट शेल में 8 8 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए वो कंप्लीटली फिल हो चुके हैं। तो ये है आपका question number 1। Next question Okay, so the next question is, what would be the electron dot structure of a molecule of sulfur whose atomic number is 16 and it is made up of 8 atoms of sulfur? यानी आपको S8 का स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखाना है। कौन सा स्ट्रक्चर, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 16, और आप कॉन्फ़िगरेशन कैसे करोगे इसकी, 2,8,6। तो इसके आउटर मोस्ट शेल में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, इसकी वैलेंसी क्या है बेटा, सॉरी वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं यहाँ पे, 6 वैलेंस इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो चलिए ड्रॉ करते हैं इसका स्ट्रक्चर, और आपको हिंट दी गई है कि आपको कैसे ज्वाइन करनी है in the form of a ring. तो जब यहाँ पे आप इसको ड्रॉ करोगे तो आपको एक क्राउन लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने के लिए मिलेगी। तो चलिए ड्रॉ करते हैं, आप मेरे साथ साथ इसको ड्रॉ कीजिए। तो ये आपके 8 एटम्स हो चुके हैं। अब यहाँ पे मैं इसकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स ड्रॉ कर रही हूँ, यानी 6 इलेक्ट्रॉन्स मैंने ड्रॉ करने हैं। 1 2 3 4 five six, done. Next इसके ड्रॉ करते हैं, one two three four five six, ठीक है। Next one two three four five, okay. यहाँ पे मैं साथ के साथ इसकी लाइंस भी ड्रॉ कर रही हूँ, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये एक सल्फर इसके साथ बॉन्ड शेयर करेगा, यहाँ पे ये एक इलेक्ट्रॉन इस सल्फर के साथ शेयर करेगा, नेक्स्ट ये यहाँ पे ऐसे शेयर करेगा, ये इसके साथ शेयर करेगा, ये एक इलेक्ट्रॉन इस सल्फर के साथ शेयर करेगा, then this one like this. तो आपको ये इस तरह से क्राउन लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने के लिए मिलेगी। तो यहाँ पे अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को हम ड्रॉ कर देते हैं, वन टू थ्री फोर, एक यहाँ शेयर हो गया, एक यहाँ पे शेयर हो गया, फाइव एंड सिक्स, तो वन टू थ्री फोर यहाँ पे शेयर हो गए हैं, तो फाइव और ये सिक्स, डन। इसी तरह दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शेयर हो चुके हैं, तो यहाँ पे ड्रॉ कर देते हैं, one two three four, one two three and four. Similarly यहाँ पे इसके ड्रॉ कर देते हैं, वन टू थ्री एंड फोर। तो आप पहले इस तरह से क्राउन लाइक स्ट्रक्चर बना ले और उसके बाद आप डॉट के थ्रू क्या कर सकते हो, इसको रिप्रेजेंट कर सकते हो। अब आप यहाँ पे इसको काउंट कर सकते हो, हर सल्फर के एट एट एटम्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो आपको इस तरह से ये स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। एसिड का स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, काफी पूछ सकते हैं एग्जाम में, तो इसको प्रैक्टिस कीजिए, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। Okay, so next question is, so next question आपका फंक्शनल ग्रुप से रिलेट करेगा। Okay, how many structural isomers can you draw for pentane? Pentane के आप कितने आइसोमर्स ड्रॉ कर सकते हो? आइसोमर्स जिसमें केमिकल फॉर्मूला सेम रहेगा लेकिन जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो पेंटेन के आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करने हैं। पेंटेन यानी कि कितने carbon होंगे, फाइव carbon यहाँ पे प्रेजेंट होंगे। तो सबसे पहले एक स्ट्रेट चेन बनाते हैं, स्ट्रेट carbon, पांच carbon आपको यहाँ पे ज्वाइन करने हैं, तीन चार and this one is five, ठीक है। अब आपको हाइड्रोजन प्लेस कर देने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो आपको ये कंप्लीट, अब जहां जहां है ये आप हाइड्रोजन अटैच कर देंगे और ये आपका कंप्लीट हो जाएगा पहला स्ट्रक्चर, ठीक है। नेक्स्ट क्या स्ट्रक्चर बन सकता है, नेक्स्ट स्ट्रक्चर देखिए, ठीक है। अब ये जो आपकी स्ट्रेट चेन है इसको तो हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे, एन पेंटेन, ये एन पेंटेन, एन पेंटेन, ठीक है। नेक्स्ट स्ट्रक्चर में यहाँ से क्या करेंगे, एक carbon को उठाएँगे और यहाँ पे क्या करेंगे हम अटैच कर देते हैं, ठीक है। अब इसकी क्या निकाल देंगे हम, एक ब्रांच यहाँ पे हम अटैच कर देंगे। तो नेक्स्ट देख लेते हैं नेक्स्ट किस तरह से बनेगी। 1 2 3 4, डन। तो यहाँ पे ये carbon मैं यहाँ पे अटैच कर देती हूँ एक carbon, आप यहाँ पे भी कर सकते हो, यहाँ पे भी कर सकते हो। अब हाइड्रोजन अटैच कर दीजिए, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, डन। तो ये आपका नेक्स्ट आइसोमर है पेंटेन का। तो पेंटेन के आइसोमर्स हैं ये। इसी तरह से आपसे बाकी स्ट्रक्चर्स भी पूछ सकते हैं, आपसे प्रोपेन का पूछ सकते हैं, इथेन का पूछ सकते हैं। तो आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए कितने स्ट्रक्चर बन सकते हैं। ओके, तो इस स्ट्रक्चर का नाम क्या है, इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे, this structure is known as isopentane, isopentane, done. एक स्ट्रक्चर इसका और बनता है, दूसरे स्ट्रक्चर में क्या करेंगे, एक carbon और उठा के क्या करेंगे, यहाँ पे प्लेस कर देंगे, डन। तो देखिए कैसे बनेगा नेक्स्ट स्ट्रक्चर, 1 2 3, carbon 5 ही रहेंगे, carbon आपने 5 ही रखनी है, तो एक carbon आपने यहाँ अटैच कर दिया और एक carbon आपने यहाँ पे अटैच कर दिया, डन। अब यहाँ पे आपने हाइड्रोजन को अटैच कर देना है और ये स्ट्रक्चर आपका कंप्लीट हो गया। इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं neopentane, this structure is known as neopentane, done. तो इसके टोटल 3 आइसोमर्स यहाँ पे बनेंगे। तो ये आपने ड्रॉ कर दिए हैं इन दिस वे और ये क्वेश्चन आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है, डन। तो ये है आपका neopentane, this structure is known as neopentane. Okay, so the next question is, what are the two properties of a carbon which led to the huge number of carbon compound we see around us? तो कौन सी दो प्रॉपर्टीज हैं? दो प्रॉपर्टीज इसकी catenation and tetravalency most important है, भूलना नहीं है। कैटिनेशन सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी को बोलते हैं कैटिनेशन। टेट्रावेलेंसी इसकी वैलेंसी से आया है क्योंकि carbon की आउटर मोस्ट शेल में 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। ये क्या है, 4 दूसरे एटम के साथ कैपेबल हैं, बॉन्ड बना सकते हैं। दैट्स वाई ये जो दो प्रॉपर्टीज हैं इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं। कौन कौन सी? कैटिनेशन एंड टेट्रावेलेंसी भूलना नहीं है। कैटिनेशन यानी सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी, एक carbon दूसरे carbon से एंड फर्दर कंटिन्यू लिंकिंग चलती रहती है। और टेट्रावेलेंसी इसके आउटर मोस्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन 4 है, तो ये बाकी 4 एटम के साथ क्या कर सकते हैं, बॉन्ड फॉर्मेशन कर सकते हैं, ठीक है। Okay, next is what will be the formula and electron dot structure of cyclopentane. Okay, cyclopentane, pentane तो समझ में आता है कि 5 carbon है, अब क्या लगा दिया यहाँ पे साइक्लो, साइकिल वर्ड, यानी कि कैसा होगा, एक साइक्लिक स्ट्रक्चर होगा, कैसा होगा, एक साइकिल में, ठीक है। तो कैसे बनेगा carbon, इस तरह से ये carbon, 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 कितने हो गए, 5 हो गए carbon, डन। अटैच कर दीजिए इसको इस तरह से, इस तरह से। नेक्स्ट हाइड्रोजन आपने अटैच कर देने हैं, फोर बॉन्ड होने चाहिए, वन टू थ्री फोर। यहाँ पे वन टू बन रहे हैं, दो और यहाँ पे एक हाइड्रोजन यहाँ पे अटैच कर दो, एक हाइड्रोजन आप यहाँ पे अटैच कर दो, one two one two three and four. इसी तरह से आपको यहाँ पे भी सेम यही करना है और ये आपका स्ट्रक्चर कंप्लीट हो गया किसका, साइक्लोपेंटेन का। तो पेंटेन में carbon तो आपके सेम रहे कितने, पांच, और हाइड्रोजन कितने हैं, हाइड्रोजन होंगे आपके टेन। ये आप यहाँ पे काउंट करके भी लिख सकते हो अगर आपको याद नहीं रहेगा तो। तो सी फाइव एच टेन ये किसका फॉर्मूला बन गया आपका, साइक्लोपेंटेन का, और ये किसकी स्ट्रक्चर बन गई आपकी, साइक्लोपेंटेन की। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Next question is draw the structure of the following compound. इन compounds के क्या करने हैं आपको, स्ट्रक्चर ड्रॉ करने हैं। कौन कौन से, ethanoic acid, carboxylic acid, oic यानी कार्बोक्सिलिक एसिड फैमिली का है, ब्रोमोपेंटेन ये आ गया आपका हेलो फैमिली का, ब्रोमो लगा है, ब्यूटेनोन यानी कि नोन कीटोन, हेक्सेनल, हेक्सेनल यानी कि क्या है, एल्डिहाइड है, है? तो इस तरह से आपको पहचानना है कि कौन सी फैमिली से है और बड़े आराम से यहाँ पे हम स्ट्रक्चर इसको ड्रॉ कर सकते हैं। तो चलिए ड्रॉ करते हैं सबसे पहले इथेनोइक एसिड। इथ यानी कि कितने आएंगे, दो carbon आएंगे। ओइक एसिड यानी क्या आएगा आपका, कार्बोक्सिलिक एसिड, सी ओ ओ एच। तो चलिए एक carbon ये और एक carbon कहाँ से आएगा आपका, सी ओ ओ एच से। अब ऐसा नहीं करना कि दो carbon पहले लगा दिए और सी ओ ओ एच आपने बाद में लगाया, तो वो तीन carbon हो गए टोटल। तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड की जो carbon है सी ओ ओ एच उसको काउंट करेंगे। तो ये हो गया आपका सी ओ ओ एच। तो ओ एच यहाँ पे आएगा आपका ये सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे आएगा आपका ओ एच, डन। और यहाँ पे हाइड्रोजन को हम अटैच कर देते हैं, hydrogen hydrogen and this one is again hydrogen. तो ये स्ट्रक्चर होगा किसका, ethanoic acid. Next is bromopentane. तो चलिए ब्रोमोपेंटेन, पेंट यानी कि पांच carbon आएंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। अब क्या करना है आपने, यहाँ पे ब्रोमीन अटैच करना है, ब्रोमीन, ठीक है, ब्रोमो, और बाकी जगह क्या करना है आपने, हाइड्रोजन को अटैच कर देना है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन। तो इस तरह से आप ये स्ट्रक्चर कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये बन जाएगा आपका ब्रोमोपेंटेन। ऊपर भी सेम आपको यही काम करना है। तो ये किसका स्ट्रक्चर है आपका, ब्रोमोपेंटेन का। नेक्स्ट आता है आपका ब्यूटेनॉन। नेक्स्ट इज ब्यूटेनॉन। तो ब्यूटेनॉन का स्ट्रक्चर, ब्यूटेनॉन यानी ketone family, C double bond O, तो C double bond O butanone यानी कि मीथेन प्रोप ब्यूटेनॉन। कितने carbon आएंगे आपके, चार। तो वन Okay, next is, uh, butanone. Butanone यानी चार carbon आएंगे, तो ये चार carbon कीटोन वाले सी डबल बॉन्ड ओ काउंट करेंगे उसको, ऐसा नहीं कि सी डबल बॉन्ड ओ आप नहीं लगा रहे हो, चार carbon और बाद में आपने सी डबल बॉन्ड ओ को काउंट किया तो वो पांच हो जाएंगे, ठीक है। तो आपने ऐसा नहीं करना, सी डबल बॉन्ड ओ को काउंट करके देन आपने carbon अटैच करनी है। तो सी डबल बॉन्ड ओ ये हमेशा मिड में ही आता है, तो सी डबल बॉन्ड ओ इस तरह से। अब बाकी जो रह गए वहां पे आपने हाइड्रोजन को अटैच कर देना है और ये स्ट्रक्चर आपका बन गया ब्यूटेनॉन। ब्यूटेनॉन। क्या यहाँ पे कोई हाइड्रोजन अटैच होगा? नहीं होगा। देखिए वन टू थ्री फोर, यहाँ पे किसी तरह का कोई भी हाइड्रोजन आपको अटैच नहीं करना। Next is hexanal, aldehyde family है, यानी क्या लगेगा C H O, C H O को काउंट करेंगे अब, ठीक है। तो हेक्सेनल कितने carbon आएंगे आपके? छह carbon आने वाले हैं, तो one two three four five and this one is six. तो सी एच ओ, तो यहाँ पे आ गया आपका सी डबल बॉन्ड ओ और हाइड्रोजन मैं यहाँ पे अटैच कर देती हूँ इसका, और बाकी जो रह गए आपके वहां पे आपने क्या कर देना है, सिंपली हाइड्रोजन को अटैच कर देना है, ठीक है। तो ये बन गया आपका हेक्सेनल। हेक्सेनल तो आपको आइडेंटिफाई करना है और सिंपली स्ट्रक्चर्स को ड्रॉ करना है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, बिल्कुल शांत दिमाग से प्रैक्टिस कीजिए। ओके, नेक्स्ट इज एक क्वेश्चन और पूछा है इसमें, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स पूछे हैं आपसे, किसके? ब्रोमोपेंटेन के। Are structural isomers possible for bromopentane? Yes, structural isomers possible हैं ब्रोमोपेंटेन के। क्या करेंगे, हमने सिर्फ, अ, पोजीशंस को प्लेस करना है। किसकी पोजीशन को प्लेस करेंगे हम? ब्रोमीन की पोजीशंस को प्लेस करेंगे। तो यहाँ पे पहले मैं आपको एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखाती हूँ। ब्रोमोपेंटेन एक दो तीन चार and this one is five bromopentane, और ये आ गया आपका ब्रोमीन, ठीक है। बाकी जगह क्या आएगा आपका हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। तो ये आपने हाइड्रोजन को अटैच कर देना है और आपने सिंपली अपनी बॉन्डिंग कंप्लीट करनी है। डन। ओके, अब देखिए कि इसके आइसोमर्स कैसे बनेंगे। आपने सिंपली क्या करना है, अब ब्रोमीन को पोजीशन चेंज करनी है। जब ब्रोमीन यहाँ फर्स्ट नंबर पे अटैच है तो इसको लिखेंगे हम one comma bromo pentane. Done. अब इस ब्रोमीन को यहां से आप रिप्लेस कीजिए, इस ब्रोमीन को आप यहां से रिप्लेस कीजिए, कहाँ अटैच कीजिए इसको, ब्रोमीन को यहाँ ले आइए सेकेंड नंबर पे, मैं यहाँ पे ले आती हूँ सेकेंड नंबर पे, और यहाँ पे हाइड्रोजन को प्लेस कर देती हूँ। तो ये बन जाएगा आपका टू ब्रोमो पेंटेन। डन। अब इसको यहाँ से रिमूव कीजिए, यहाँ ले आइए, थर्ड नंबर पे ले आइए, ये आ गया आपका ब्रोमीन, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ गया आपका हाइड्रोजन। तो ये क्या बन गया अब आपका थ्री ब्रोमोपेंटेन, थ्री ब्रोमोपेंटेन। अब आप बोलोगे कि इसको यहाँ ले आओ फोर नंबर पे, नहीं, ऐसा नहीं करना। अब बाकी जो है फोर फाइव नहीं बनेंगे, वो आपके स्ट्रक्चर क्या बनेंगे, आपके सेम ही बनेंगे। आप इसको फोर पे लगाओगे तो ये स्ट्रक्चर कैसा बनेगा आपका, जैसा आपका टू ब्रोमोपेंटेन है, क्योंकि आप इसको लेफ्ट साइड से काउंट करोगे तो वो टू ब्रोमोपेंटेन बनेगा, और यहाँ फाइव पे लगाओगे तो वो कैसा बनेगा, सेम आपका वन ब्रोमोपेंटेन। तो बेसिकली आपके ये तीन ही यहाँ पे आइसोमर्स स्ट्रक्चर्स ब्रोमोपेंटेन के बनने हैं। Done. Okay, so next is how would you name. अब क्या करना है आपको, इसको नेम देना है। तो काउंट कीजिए कितने carbon है, दो carbon है, तो या क्या आएगा, इथेन, सिंगल बॉन्ड है, और आगे क्या लगा है, ब्रोमीन, तो क्या बन गया ये, ब्रोमो इथेन, ब्रोमो इथेन। डन। अब यहाँ आइडेंटिफाई कीजिए क्या लगा है, सी एच ओ यानी कि एल्डिहाइड ग्रुप लगा है, और क्या है, एक ही carbon है, तो क्या बन गया, मीथेनल। क्या बन गया, मीथेनल। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में क्या है, triple bond, triple bond present है, यानी कि एल्काइन फैमिली है। Carbon काउंट कीजिए, एक दो तीन चार पांच और छह, छह फैमिली है, तो क्या बन गया इसका नाम, हेक्स। और ट्रिपल बॉन्ड कहाँ है, यहां से काउंट कीजिए वन पे, तो वन आइन, हेक्साइन, क्या बन गया ये, वन, अ, हेक्स वन आइन, हेक्साइन। ठीक है, तो इस तरह से ये क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Okay, next is why is the conversion of ethanol to ethanoic acid is an oxidation process. ये आपकी एक ऑक्सीडेशन प्रोसेस क्यों है, तो ये ऑक्सीडेशन प्रोसेस क्यों है, तो पहले आप यहाँ पे एक रिएक्शन देखिए जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि ये आपकी एक ऑक्सीडेशन प्रोसेस क्यों है। ऑक्सीडेशन प्रोसेस का मतलब है सिंपली ऑक्सीजन का ऐड होना। तो यहाँ पे आपको ये रिएक्शन दी गई C H three C H two O H यानी इथेनॉल। इथेनॉल को क्या किया आपने, एल्कलाइन के एम एन ओ फोर या फिर एसिडिफाइड पोटेशियम डाइक्रोमेट का यूज करके आपने क्या किया, इसको हीट किया। हीट किसकी प्रेजेंस में करते हैं, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में करते हैं। तो यहाँ पे ये क्या है, आपकी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो ये आपके ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो ये क्या कर रहे हैं, यहाँ पे इसमें ऑक्सीजन को ऐड कर रहे हैं। तो ये क्या बन गया यहाँ पे, C H three C O O H, C H three C O O H. तो इस तरह से आपकी ये जो प्रोसेस है, आपकी ये जो कन्वर्जन है, ये क्या है, आपकी एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। आपकी इसमें ऑक्सीजन ऐड हो रही है, तो आप बोलोगे कि ये क्या है, एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। Done. Okay, so the next question is a mixture of oxygen and ethyne is burned for welding. Can you tell why a mixture of ethyne and air is not used? अब आप बोलोगे कि बात तो एक ही है, लेकिन बात यहाँ पे एक नहीं है। जब आप यहाँ पे ध्यान दें, यहाँ पे क्या प्रेजेंट है आपकी एयर, और यहाँ पे ये क्या कह रहे हैं ऑक्सीजन। ऑक्सीजन किस लिए चाहिए होती है आपको, कोई भी चीज अगर आपने कंबशन करनी है तो वहां पे क्या होनी चाहिए, आपकी ऑक्सीजन प्रेजेंट होनी चाहिए। तो इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, इथाइन। इथाइन कैसा है आपका, एल्काइन फैमिली का है, यानी ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है। ये क्या है आपका अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, carbon कंटेंट क्या है यहाँ पे ज्यादा है। ठीक है, अगर क्या होगा यहाँ पे एयर का यूज करेंगे, एयर और इथाइन का यूज करेंगे तो carbon क्या है वो कंप्लीटली बर्न नहीं होगा। अनबर्न carbon रहने की वजह से क्या रहेगा, कंप्लीट कंबशन नहीं होगी, और कैसी फ्लेम मिलेगी आपको, एक सूटी फ्लेम वहां पे मिलेगी।
और वेल्डिंग के लिए क्या चाहिए होती है आपको? हाई टेम्परेचर चाहिए होता है और क्या चाहिए होती है आपको? हीट ज्यादा चाहिए होती है। तो उसके लिए क्या है आपको कंप्लीट कंबशन चाहिए होगी। तो कंप्लीट कंबशन कराने के लिए आप किसका मिक्सचर यूज करते हो? इथाइन और ऑक्सीजन का मिक्सचर यूज करोगे, ना कि इथाइन और एयर का मिक्सचर आप वहां पे यूज करोगे। क्योंकि अगर इथाइन और एयर का मिक्सचर यूज करोगे तो वहां पे कार्बन कंप्लीटली बर्न नहीं होंगे, इनकम्प्लीट कंबशन होगी और फ्लेम कैसी मिलेगी आपको? सूटी फ्लेम मिलेगी। और वेल्डिंग के टाइम पे आपको क्या चाहिए होता है? हाई फ्लेम, हाई टेम्परेचर चाहिए होता है, कंप्लीट कंबशन चाहिए होती है। तो कंप्लीट कंबशन कराने के लिए ऑक्सीजन और इथाइन का मिक्सचर यूज किया जाता है। तो इस तरह से आपने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Okay, so next question is, okay, next question is how would you distinguish experimentally between an alcohol and carboxylic acid? Alcohol और कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या करना है आप एक्सपेरिमेंटली बताना है कि कैसे आप इसको डिस्टिंग्विश कर सकते हो। तो आपको एक लिटमस टेस्ट पता है। लिटमस टेस्ट में क्या होगा, अगर आपका एसिड प्रेजेंट है तो एसिड क्या करेगा, ब्लू लिटमस को रेड कर देगा, ठीक है। अगर वहां पे अल्कोहल है तो उसका तो कोई रिएक्शन होना ही नहीं है। तो सिंपली जब आपने लिटमस टेस्ट लिया तो कार्बोक्सिलिक एसिड, एसिड क्या करेगा, ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देगा और आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि अल्कोहल कौन सा है और कार्बोक्सिलिक एसिड कौन सा है। और कौन सा टेस्ट कर सकते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट यहाँ पे आप कर सकते हो। सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट में क्या होगा, जब आप क्या करोगे, सोडियम बाइकार्बोनेट Na2CO3 को ऐड करोगे तो यहाँ पे कौन सी गैस प्रोड्यूस होगी, ब्रिक एफर्सेंस आपको देखने के लिए मिलेगी, यानी कि CO2 गैस आपको देखने के लिए मिलेगी, आप वहां पे ऑब्जर्व कर सकते हो। अगर क्या करेगा ये लाइम वाटर को मिल्की कर देगा तो वो क्या है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड है। अगर किसी तरह की कोई एफर्सेंस नहीं है तो वो क्या है आपका अल्कोहल है। तो इन दो टेस्ट से क्या कर सकते हो आप इसको डिस्टिंग्विश कर सकते हो। Next is what are oxidising agent. तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट सिंपली कौन से हैं आपके ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, आपके वो हैं जो क्या करते हैं ऑक्सीजन देते हैं ऑक्सीडेशन प्रोसेस के लिए। कौन कौन से, अभी पहले पिछले क्वेश्चन में हम कर चुके हैं, alkaline KMnO4 and acidified potassium dichromate, ये आपके स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और इथेनॉल को क्या करते हैं ऑक्सीडाइज करते हैं, ऑक्सीजन उसमें ऐड करते हैं। डन। तो इस तरह से आपने क्या करना है, इसको डिफाइन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन किसके ऊपर बेस है आपके, सोप एंड डिटर्जेंट के। सोप एंड डिटर्जेंट आपका बेसिकली, तो इसमें बेसिकली आपसे क्लींजिंग एक्शन के ऊपर ही क्वेश्चन पूछेंगे। Uh, okay, so question is would you be able to check if water is hard by using a detergent? क्या डिटर्जेंट से क्या कर सकते हो आप, चेक कर सकते हो? No, we can't check whether the water is hard और soft using a detergent. Okay, next is people use a variety of a method to wash cloth. Usually after adding the soap they beat the cloth on a stone और beat it with a paddle, scrub with a brush और the mixture is agitated in a washing machine. Why is agitation necessary? तो ये एजिटेशन क्यों नेसेसरी है?
क्यों नेसेसरी है? क्यों? क्योंकि कपड़े धोने हैं, कपड़ों को क्लीन करना है, इसलिए एजिटेशन क्या है, जरूरी है। तो यहाँ पे पूरा आपका क्लींजिंग एक्शन आ जाएगा। जो क्लींजिंग एक्शन सोप है किसके ऊपर डिपेंड करता है? हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक नेचर के ऊपर डिपेंड करता है। फिर वहाँ पे इमल्सिफिकेशन होगी, एजिटेशन से क्या होंगे, क्लोथ रिमूव हो जाएंगे। जो सोप मिसल्स हैं वो क्या करेंगे, ऑयल को ट्रैप करेंगे और वहां से क्या करेंगे, क्लोथ से उस ऑयल को रिमूव कर देंगे। जब क्या करते हो आप, क्लोथ को, अ, वेट करते हो सोप सॉल्यूशन में, आप क्या करोगे, उसको एजिटेट करोगे तो मिसल क्या होगी, वहां से क्या हो जाएंगी, डर्ट रिमूव हो जाएगी। तो बेसिकली आपको पूरा क्लींजिंग एक्शन यहाँ पे एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है। तो एजिटेशन किस लिए जरूरी है, for washing the. Question number 1, ethane with the molecular formula C two S six has. इसमें आपको बताना है कि इसमें कोवेलेंट बॉन्ड्स कितने हैं। तो यहाँ पे आप पहले सी टू एस सिक्स का स्ट्रक्चर ड्रॉ कीजिए, तो इससे आप इस क्वेश्चन को आंसर कर पाएंगे। सी टू एस सिक्स, तो, अ, carbon हाइड्रोजन के साथ कितने बॉन्ड बना रहे हैं, यहीं पे आप देख सकते हो 6 बॉन्ड ये बनाएगा। दो carbon है तो carbon carbon के बीच में एक बॉन्ड होगा, तो दोनों, अ, 6 प्लस 1, तो टोटल कोवेलेंट बॉन्ड कितने हो गए यहाँ पर, 7 कोवेलेंट बॉन्ड्स इथेन के इस मॉलिक्यूलर फार्मूला के अंदर प्रेजेंट हैं। कैसे पता चला, हाइड्रोजन के साथ carbon ने कितने बनाने हैं, 6 बनाने हैं, क्योंकि 6 हाइड्रोजन प्रेजेंट है, और एक बनेगा carbon carbon के बीच में, तो टोटल कितने हो गए आपके, 7 कोवेलेंट बॉन्ड्स यहाँ पर प्रेजेंट है। Next is butanone is a 4 carbon compound with a functional group. तो इसमें आपको बताना है कि फंक्शनल ग्रुप कौन सा प्रेजेंट है। तो यहाँ पे चेक कीजिए कि लास्ट में क्या लगा है इसमें, नोन। तो नोन किसमें लगता है बच्चे, कार्बोक्सिलिक एसिड होता है तो ओइक लगता है, एल्डिहाइड में अल लगता है, अल्कोहल में ऑल लगता है, तो कीटोन में क्या लगता है, ओन। तो ब्यूटेनोन, तो ये कौन सी फैमिली का है, यहाँ पे जो फंक्शनल ग्रुप है it is ketone. Next is while cooking if the bottom of the vessel is getting blackened on the outside it means, अगर कुकिंग के टाइम पे अगर बर्तन का जो, अ, बॉटम है वो ब्लैक हो जाए तो उसका मतलब क्या है, अगर वो बाहर से बर्तन काला होने लग जाए तो उसका मतलब क्या है कि जो फूड है वो कंप्लीटली कुक नहीं हुआ, the fuel is not burning completely, the fuel is wet, the fuel is burning completely. तो इसका मतलब क्या होता है, वहां पे जो कंबशन है वो कंप्लीट नहीं है। तो ये कंप्लीट कंबशन ना होने की वजह से क्या होता है, जो वेसल्स हैं वो क्या हो जाते हैं, ब्लैक होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो it means the fuel is not burning completely. तो इसका करेक्ट आंसर है the fuel is not burning completely. Okay, next question is explain the nature of the covalent bond using the bond formation in C H three C L. तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, इसका एटॉमिक नंबर आपको पता होना चाहिए। तो carbon का एटॉमिक नंबर कितना होता है बच्चे, carbon का एटॉमिक नंबर होता है आपका 6, और इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या बनती है 2,4, यानी कि इसकी आउटर मोस्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है और इसको स्टेबल होने के लिए 4 इलेक्ट्रॉन और चाहिए। और हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है बच्चे, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है वन, और इसके आउटर मोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है और इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है अपना, अ, डुप्लेट कंप्लीट करने के लिए, क्योंकि इसकी शेल में दो ही इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ सकते हैं, तो इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है। नेक्स्ट इज क्लोरीन। क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है आपका 17, तो टू कॉमा एट और यहाँ पे आएगा आपका 7। इसको भी क्या चाहिए होता है? एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है अपना जो आउटर मोस्ट शेल है उसको कंप्लीट करने के लिए, स्टेबल होने के लिए। तो अब देखिए यहाँ पे स्ट्रक्चर किस तरह से फॉर्म होगा। सी एच थ्री सी एल यानी कि सी एच फोर होना चाहिए। सी एच फोर में एक हाइड्रोजन को कौन सब्सटीट्यूट कर रहा है? क्लोरीन सब्सटीट्यूट कर रहा है। तो देखिए यहाँ पे पहले मैं शो करती हूँ इसके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, carbon के 4 इलेक्ट्रॉन है। तो 4 इलेक्ट्रॉन है, तो 1 2 3 4, डन। यहाँ पे एक हाइड्रोजन, इसके आउटर मोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन है। हाइड्रोजन इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है, इसके पास आउटर मोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन है। तो ये 3 आपके हाइड्रोजन हो गए और एक क्या है आपका क्लोरीन, इसको क्या चाहिए? एक इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना ऑक्टे, अपना आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट करने के लिए। तो क्लोरीन इसके पास कितने हैं? 7 आउटर मोस्ट शेल में प्रेजेंट है, 1 2 3 4 5 6 और ये हो गया यहाँ पे 7। ठीक है, अब देखिए ये आपस में इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे इस तरह से, हाइड्रोजन के 2 कंप्लीट हो गए। सिमिलरली यहाँ पे देखिए ये कंप्लीट, यहाँ पे इसने इसके साथ बॉन्ड बनाया और इसी तरह से जो क्लोरीन है ये इसके साथ बॉन्ड बनाएगा और अपने इलेक्ट्रॉन्स को कंप्लीट करेगा, और carbon ये इस तरह से अपने इलेक्ट्रॉन्स को कंप्लीट करता है इन दिस वे। डन। अब आप काउंट करके देखिए ये 8 हो चुके हैं, 1 2 3 4 5 6 और ये 7 8। तो यहाँ पे इस तरह से कर रहे हैं अपने कोवेलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशन सी एच थ्री सी एल में जो है कंप्लीट हो रही है। तो आपको ये स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखाना है, एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है और वर्ड्स में भी आप इस तरह से इसको अटेम्प्ट कर सकते हो। Done. Next question is draw the electron dot structure of ethanoic acid. Okay, so next question is draw the electron dot structure for ethanoic acid, H2S, propanone and F2। तो यहाँ पे क्या करना है आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर ड्रॉ करने हैं। सब में आपको एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। एटॉमिक नंबर अगर आपको पता है तो आपको पता है कि आउटर मोस्ट शेल में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं, वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपने रिप्रेजेंट करनी है और आपने क्या करना है, इलेक्ट्रॉन किस तरह से शेयर हो रहे हैं वो आप स्ट्रक्चर यहाँ पे ड्रॉ करोगे। तो यहाँ पे सिंपली मैं आपको क्या बताने वाली हूँ, इसके फॉर्मूलाज मैं बताने वाली हूँ और स्ट्रक्चर आप ड्रॉ करेंगे। इथेनोइक एसिड, इथेनोइक एसिड का क्या फॉर्मूला होगा बच्चे? इथेनोइक एसिड ओइक एसिड यानी कौन सी फैमिली है? कार्बोक्सिलिक फैमिली है। क्या फंक्शनल ग्रुप लगा होगा? सी ओ ओ एच, ये फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट होगा। डन। इथेनोइक दो इथ, दो carbon होने चाहिए, मिथ इथ दो carbon होते हैं, तो एक carbon और आएगा यहाँ पे दिस वन और साथ में आएगा C H three C O O H. तो ये बन गया आपका carboxylic acid. Done. Next is H two S. H two S आपको यहाँ पे पता ही है, गिवन है, आपको सिर्फ क्या करना है, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। प्रोपेनोइक, प्रोपेनोन, प्रोपेनोन यानी कि कीटोन फैमिली है, तो कीटोन फैमिली प्रोपेनोन 3 carbon एटम्स हैं, नोन कीटोन जोड़ने का काम करते हैं, हमेशा मिड में प्रेजेंट होगा सी डबल बॉन्ड ओ। तो इसका फॉर्मूला मैं यहाँ पर ड्रॉ कर देती हूँ, C C double bond O, ठीक है, बाकी एक carbon ये, और आपने बाकी जगह पे क्या लगा देना है, हाइड्रोजन को आपने अटैच कर देना है इस तरह से। डन। तो ये हो गया इसका स्ट्रक्चर। अब आपने यहाँ पे इलेक्ट्रॉन शेयरिंग दिखानी है, इलेक्ट्रॉन किस तरह से बॉन्ड फॉर्मेशन कर रहे हैं ये आपको शो करना है। तो ये किसका फॉर्मूला है, ये propanone. Next is F two. F two में सिंपली आपको क्या करने हैं, डॉट स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखाने हैं। Next is what is an homologous series, explain with an example. Homologous series बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको स्ट्रक्चर के साथ ही एक्सप्लेन करने के लिए पूछा जाएगा। तो होमोलोगस सीरीज क्या है, एक सीरीज है compounds की जिसमें क्या है, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला क्या है, सिमिलर है, फंक्शनल ग्रुप सिमिलर है। अगर फंक्शनल ग्रुप सिमिलर है तो इसकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो सेम रहेगी। तो इस तरह की सीरीज को क्या बोला जाता है, होमोलोगस सीरीज बोला जाता है। तो होमोलोगस सीरीज एक सीरीज जिसके अंदर compounds का स्ट्रक्चरल फॉर्मूला क्या है, सेम है, और वहां पे क्या प्रेजेंट है, सेम फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है। सेम फंक्शनल ग्रुप होने की वजह से इसकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो क्या होंगी, सिमिलर होंगी। क्या डिफरेंस होगा, जो फिजिकल प्रॉपर्टीज है, जो फिजिकल अपीयरेंस है वो डिफरेंस होगी, क्योंकि हर यूनिट में क्या इंक्रीज होता रहेगा, हर यूनिट में सी एच फोर इंक्रीज होता रहेगा, ठीक है। तो C H two, sorry, C H four का डिफरेंस आता रहेगा, जिसकी वजह से इसका जो स्ट्रक्चर है, जो फिजिकल अपीयरेंस है वो चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल मैं आपको दे रही हूँ, कौन सी फैमिली का, होमोलोगस सीरीज एल्डिहाइड का मैं आपको शो कर रही हूँ। तो एल्डिहाइड में सबसे पहले क्या आता है आपका मिथेनल। तो आपको स्टार्टिंग से लिखना है, ये नहीं कि आप कहीं से भी उठा के लिख देंगे। अगर आप एल्डिहाइड फैमिली लिख रहे हो तो एल्डिहाइड फैमिली स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले आता है आपका मिथेनल। तो मिथेनल को कैसे लिखोगे आप, C H O H. Aldehyde family मैंने बोली तो लास्ट में क्या लगेगा, O H. Done. Ethanal, ethanal को कैसे लिखेंगे आप, C H three C H O, methanal, ethanal, फिर प्रोपेनल लिखेंगे आप, C H three C H two then C H O, propanal, then butanal लिखेंगे। ब्यूटेनल यानी चार आ जाएंगे carbon, C H three C H two C H two C H O, butanal. Then pentanal, pentanal में किस तरह लिखेंगे आप इसको, C H three C H two C H two C H two then C H O, this is pentanal and so on. तो ये कंप्लीट सीरीज आपकी कंटिन्यू हो जाएगी, ठीक है। तो आपने इस तरह से एग्जांपल लिखने, एक तरफ आप ये फॉर्मूलाज लिख देंगे और एक तरफ इसकी आपने नाम लिख देने हैं, methanal, ethanal, propanal, pentanal, butanal and pentanal. Done. तो इस तरह से आपने क्या करना है, मॉलिक्यूल ये आपकी होमोलोगस सीरीज को आपने रिप्रेजेंट करना है। तो होमोलोगस सीरीज अब आप देखेंगे यहाँ पे भी डिफरेंस कितने का आएगा, सी एच टू।
यहाँ पे difference again C H two, again जैसे जैसे आप आगे कंटिन्यू करते रहेंगे सी एच टू का डिफरेंस आपका इंक्रीज होता जाएगा। Done. Okay, so next question is how can ethanol and ethanoic acid be differentiate on the basis of their physical and chemical properties. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जब मैंने आपको ये टॉपिक कराया था तब मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे आपको डिफरेंस भी पूछ सकते हैं और यहाँ क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रॉपर्टीज में से क्वेश्चन बना के भी आपसे पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले डिस्टिंग्विश कर लेते हैं इसको। इथेनॉल, इथेनॉल कैसा होता है बेटा आपका? इथेनॉल, इथेनॉल अल्कोहल फैमिली है और ये कार्बोक्सिलिक फैमिली है, ठीक है। तो इथेनॉल क्या है आपका? एक कलरलेस लिक्विड है और इसकी जो स्मेल है वो कैसी है? प्लीजेंट स्मेल है। इथेनॉइक एसिड एक कलरलेस लिक्विड है और इसकी स्मेल कैसी है? विनेगर लाइक इसकी स्मेल होती है। इथेनॉल लिटमस सॉल्यूशन में किसी तरह का कोई भी एक्शन परफॉर्म नहीं करेगा। कार्बोक्सिलिक एसिड एसिड होने की वजह से लिटमस में टेस्ट परफॉर्म करेगा। क्या करेगा? एसिड क्या करेगा? ब्लू को रेड में चेंज कर देगा, ठीक है। इथेनॉल किसी तरह का अगर इसकी रिएक्शन किसके साथ कराई जाए, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के सॉल्यूशन के साथ कराई जाए, तो यहाँ पे किसी तरह का कोई भी एक्शन परफॉर्म नहीं होगा। लेकिन एसिड को, इथेनॉइक एसिड को जब आप परफॉर्म कराएँगे तो ये क्या करेगा? ये डिकम्पोज हो जाएगा। किस किसमें डिकम्पोज होगा? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को डिकम्पोज करेगा और वहाँ पे क्या प्रोड्यूस होगी आपकी? कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगी, जिसकी स्मेल कैसी होती है? ब्रिस्क एफेरेसेंस वहाँ पे प्रोड्यूस होगी। इसके ऑर्डर की बात की जाए तो इथेनॉल का स्वीट ऑर्डर होता है और इथेनॉइक का जो ऑर्डर है इथेनॉइक एसिड का वो पंजेंट ऑर्डर होता है, ठीक है। बाकी आप मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट के बेसिस पे बता सकते हैं और इसका आप डिफरेंस बता सकते हैं जो प्रॉपर्टीज आपने इसमें discuss की हैं। मेन मेन पॉइंट्स यहाँ पे मैं आपको बता चुकी हूँ इथेनॉल और इथेनॉइक एसिड का। Done. Next question is why does the micelle formation take place when soap is added to water? Will a micelle be formed in other solvent such as ethanol also? क्या कहते हैं आपको? मिसल फॉर्मेशन पूछिए। तो मिसल फॉर्मेशन पूछिए जब आपने क्या किया, सोप को वाटर में ऐड किया, तो बेसिकली क्या है आपका क्लिनजिंग एक्शन यहाँ पे आपको पूछा है। तो जब आपको इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए सोप फॉर्मेशन से रिलेटेड या क्लिनजिंग एक्शन से रिलेटेड, तो मैंने एक डायग्राम आपको बताया था, तो वो डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वो डायग्राम आपको ड्रॉ करना है। डायग्राम मैं आपको शो कर देती हूँ मैं कौन से डायग्राम की बात कर रही हूँ यहाँ पे। तो डायग्राम इज, ये डायग्राम है मिसल फॉर्मेशन में। ये डायग्राम आपको बनाकर आना ही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट डायग्राम है और इतना डिफिकल्ट भी नहीं है। तो ये डायग्राम आप इस क्वेश्चन के अंदर प्लॉट करेंगे। नेक्स्ट आप पहले सोप के बारे में बताएँगे, क्योंकि क्या किया आपने सोप को वाटर में ऐड किया। सोप क्या है? सोप क्या थी आपकी? एक लॉन्ग फैटी चेन एसिड की एक चेन है, ठीक है। इसके अंदर कौन कौन सा सॉल्ट प्रेजेंट है? सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट प्रेजेंट है और साथ में क्या प्रेजेंट है? हाइड्रोकार्बन चेन प्रेजेंट है। तो ये आपकी ये जो टेल आपको दिखाई गई है हाइड्रोकार्बन की चेन है और ये क्या प्रेजेंट है आपके यहाँ पे? आयनिक पार्ट प्रेजेंट है, सोडियम या फिर पोटेशियम सॉल्ट हो सकता है। तो फिर आपने यहाँ पे दो बात करनी है, एक हाइड्रोफोबिक की बात करनी है और हाइड्रोफिलिक नेचर की बात करनी है। देन आप पूरा इसको एक्सप्लेन करेंगे। ये पूरा कंसेप्ट मैं आपको जब मैंने सोप वाला टॉपिक आपके साथ discuss किया है वहाँ पे मैंने आपको बताया है कि आपने ये किस तरह से अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो आपको कंप्लीट मिसल फॉर्मेशन यहाँ पे एक्सप्लेन करनी है with the diagram. Done. Okay, next एक क्वेश्चन पूछा है कि will a micelle formation will take place अगर आप क्या करें कोई और सॉल्वेंट ले, जैसे कि आपने इथेनॉल को यूज किया, तो इथेनॉल को अगर आप यूज करेंगे तो यहाँ पे किसी तरह की कोई भी मिसल फॉर्मेशन नहीं होगी, ठीक है। तो मिसल फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं होगी, तो इसका आंसर क्या लिखना है आपने, नो लिखना है। Next is why are carbon and its compound used as a fuel for most of applications. Okay, अगर आपसे पूछा जाए, अगर आप इसको एक्सप्लेन भी करना चाहो तो क्या होता है वहाँ पे वाटर के केस में क्या होती है, जो सोप की हाइड्रोकार्बन चेन है वो डिसॉल्व नहीं होती, ठीक है। लेकिन अगर आप इथेनॉल का यूज करोगे तो वहाँ पे वो जो हाइड्रोकार्बन चेन है वो डिसॉल्व हो जाएगी, इसकी वजह से किसी तरह का कोई भी मिसल फॉर्मेशन अकर नहीं होगा। Okay, next is why are carbon and its compound used as a fuel for most of the application. As a fuel इसको क्यों यूज करते हैं, क्योंकि जो most of the carbon compound है ये क्या देते हैं, they give us a lot of heat and light जब इसको क्या किया जाए, एयर में बर्न किया जाए। तो आपने दो तरह के हाइड्रोकार्बन किए हैं, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को जब बर्न करते हैं तो वहाँ पे क्या क्लीन फ्लेम प्रोड्यूस होती है और किसी तरह का कोई भी स्मोक प्रोड्यूस नहीं होता, इसलिए जो कार्बन कंपाउंड है उसको यूज किया, किया जाता है एज अ फ्यूल। क्यों? क्योंकि उसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो भी क्या है, काफी हाई है। दैट्स वाई इन सब रीजंस की वजह से आप इसको कहाँ यूज करते हो, एज अ फ्यूल यूज किया जाता है। Next is explain the formation of a scum when hard water is treated with soap. अगर आप सोप को हार्ड वाटर में यूज करते हो तो वहाँ पे किसकी फॉर्मेशन होती है, स्कम की फॉर्मेशन होती है। ये आपने क्या करना है, इस क्वेश्चन में एक्सप्लेन करना है। तो यहाँ से आपको पहले ही माइंड में स्ट्राइक करना चाहिए कि जो सोप है वो सॉफ्ट वाटर के साथ इजीली रिएक्ट करती है, हार्ड वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करेगी, ठीक है। हार्ड वाटर के साथ कौन रिएक्ट करता है, कौन प्रॉपरली काम करता है, डिटर्जेंट प्रॉपरली काम करता है। तो सोप वाटर क्या है, सोप आपको पता है it is a long chain of fatty acid. Hard water के अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट प्रेजेंट है। जब आप सोप को हार्ड वाटर में ऐड करोगे तो वो कैल्शियम और जो मैग्नीशियम आयन वहाँ पे प्रेजेंट है वो क्या करेंगे, वो स्टिक हो जाएँगे। वो क्या करेंगे, उसको वाटर में घुलने नहीं देंगे। जब वो उसको वाटर में घुलने नहीं देंगे उसके आयनिक पार्ट को, तो वहाँ पे क्या है, बहुत सारा वेस्ट, यानी तो वहाँ पे जब वो कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन उस आयनिक पार्ट को, सोप के आयनिक पार्ट को डिसॉल्व नहीं होने देंगे तो वहाँ पे क्या है, इनसॉल्युबल सब्सटेंस, यानी जिसको आप क्या बोलते हो स्कम, वो प्रोड्यूस होगा and a lot of soap उसमें क्या हो जाती है, आपकी वेस्ट हो जाती है। तो इस तरह से आपका जो सोप है वो हार्ड वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करता। Next question is what change will you observe. आप क्या चेंज ऑब्जर्व करते हो अगर आप सोप का टेस्ट किसके साथ करो, लिटमस पेपर के साथ आप इसको टेस्ट करो तो आप क्या ऑब्जर्व करोगे। तो सोप सॉल्यूशन क्या करता है, रेड लिटमस पेपर को ब्लू में चेंज कर देता है, क्योंकि जो सोप है वो कैसा है, it is alkaline in nature, it is basic in nature.
Okay, next is what is hydrogenation reaction and इसका इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन आपको बताना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन, हाइड्रोजिनेशन, हाइड्रोजन का यूज होगा इसमें, तो आप क्या करेंगे सिंपली, इसका मतलब क्या, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, किसमें ऐड करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप दो तरह के ही कंपाउंड पढ़ रहे हो, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। तो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में हाइड्रोजन को ऐड करना किसकी प्रेजेंस में, कैटलिस्ट की प्रेजेंस में, कौन से कैटलिस्ट हो सकते हैं, प्लेटिनियम या फिर निकल या फिर पैलेडियम। क्यों? क्योंकि अनसैचुरेटेड को आप किसमें कन्वर्ट कर रहे हो, किसमें चेंज कर रहे हो, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में चेंज कर रहे हो। इस रिएक्शन को क्या बोला जाता है, हाइड्रोजिनेशन। यानी हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन सिंपली क्या है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में हाइड्रोजन को ऐड करना किसकी प्रेजेंस में, in the presence of catalyst like the platinum, nickel और palladium to give the saturated hydrocarbon. This kind of reaction is known as hydrogenation reaction. तो हाइड्रोजनेशन रिएक्शन इथीन को इथीन में कन्वर्ट करना, ये हमने इस चैप्टर में discuss किया है। तो आप एग्जाम्पल भी वही दे सकते हो। इथीन, इथीन को कैसे लिखोगे आप, C H two double bond C H two, ये क्या है आपका अनसैचुरेटेड, और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, या आपने इसमें हाइड्रोजन ऐड करनी है तो ये प्लेटिनियम या फिर निकल की प्रेजेंस में ये आपका इथेन में कन्वर्ट हो जाएगा, C H three C H three, done. तो इथीन इथेन में कन्वर्ट हो जाएगा, डन। अब इंडस्ट्रीज में कहाँ इसको यूज करते हैं, तो ये यूज होती है जो आपका लिक्विड वेजिटेबल ऑयल है उसको क्या बनाने के लिए, आर्टिफिशियल घी बनाने के लिए, वनस्पति घी बनाने के लिए इस रिएक्शन को यूज किया जाता है, डन। तो ये पूछ सकते हैं आपसे क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। Next is which of the following hydrocarbon undergo addition reaction, ठीक है। तो एडिशन रिएक्शन किसमें होगी आपकी, एडिशन रिएक्शन सिंपली क्या करनी है, आपने क्या करना है उसमें ऐड करना है। तो किसमें ऐड करोगे आप, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में तो कुछ ऐड करने के लिए है ही नहीं, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में ये रिएक्शन अकर होगी। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन यानी कि या तो डबल बॉन्ड प्रेजेंट होगा या ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होगा, डन। ओके, तो इन दोनों का पहले फॉर्मूला देख लेते हैं। तो अगर डबल बॉन्ड है तो C N H two N, ठीक है, और एक होता है आपका C N H two N plus two, H two N plus two, ये एल्कीन और एल्काइंस का फॉर्मूला है, डन। अब देख लेते हैं कि यहाँ से कौन-कौन से कंपाउंड एडिशन रिएक्शन को शो करेंगे। तो सी टू एच सिक्स, क्या सी टू एच सिक्स इसमें कहीं पे बनता है, तो टू पुट कीजिए यहाँ पे, टू, टू टू जो फोर, टू एंड टू टू जो फोर सिक्स। ओके, तो चेक कर लेते हैं यहाँ पे कौन कौन से आपके सी टू एच टू है, C two H two, C H four नहीं करेगा, सी थ्री एच सिक्स करेगा, सी थ्री एच सिक्स करेगा, जी बिल्कुल करेगा, C three H six, C three H eight करेगा, सी थ्री एच एट।
सी थ्री एच एट नहीं करेगा, सी टू एच सिक्स भी नहीं करेगा और सी टू एच टू भी नहीं करेगा। देखिए सी टू एच सिक्स का स्ट्रक्चर बनाइए, carbon carbon hydrogen hydrogen hydrogen, ये हाइड्रोजन। देखिए इसमें क्या बन रही है आपकी सिंगल बॉन्ड बन रही है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो सी टू एच सिक्स ये नहीं करेगा। Similarly C three H eight नहीं करेगा, C three H six addition reaction show करेगा, C two H two addition reaction show करेगा और सी एच फोर भी रिएक्शन शो नहीं करेगा। ठीक है, अगर आप फॉर्मूला से नहीं कर सकते तो आप इसको ड्रॉ करके भी देख सकते हैं कि डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड वाले सिर्फ आपकी एडिशन रिएक्शन को शो करेंगे और आपके जो बाकी कंपाउंड्स हैं यानी जिसमें सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट है वो एडिशन रिएक्शन शो नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, okay sir, next question is give a test जो आप यूज करें किसको, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को डिफरेंशिएट करने के लिए। तो यहाँ पे इसको डिफरेंशिएट करने के लिए ब्रोमीन वाटर टेस्ट किया जाता है। ब्रोमीन वाटर टेस्ट में क्या है, जब आप अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स के अंदर क्या करेंगे, ब्रोमीन वाटर को ऐड करेंगे तो ब्रोमीन क्या है उसके अंदर ऐड हो जाएगा और उसका जो रेड ब्राउन कलर है ब्रोमीन वाटर का वो क्या हो जाएगा, डिस्चार्ज हो जाएगा। अगर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स अगर क्या है ब्रोमीन वाटर डीकलराइज कर दे तो वो क्या है आपका अनसैचुरेटेड कंपाउंड है क्योंकि वो उसमें मिक्स हो जाएगा। अगर वो डीकलराइज नहीं करेगा तो वो कैसा कंपाउंड है, आपके सैचुरेटेड कंपाउंड है। तो ब्रोमीन वाटर टेस्ट से क्या कर सकते हैं आप, इन दोनों को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। सैचुरेटेड कंपाउंड में किसी तरह का कोई भी डीकलराइज नहीं होगा, उसका कलर ऐसा रहेगा, लेकिन अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स में जो उसका कलर है वो डीकलराइज हो जाएगा, वो डिस्चार्ज हो जाएगा। Okay, next is explain the mechanism of cleaning action of soap. यहाँ पे आपको कंप्लीट क्लीनिंग एक्शन बताना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था सोप वाले टॉपिक के अंदर पूरा उस तरह से आप इसको स्टेप में लिख कर आएंगे। सोप क्या होता है, दो पार्ट्स को आप डिस्कस करेंगे, इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे, देन मिसल्स की आप बात करेंगे, फिर आप इमल्शन की बात करेंगे। तो इस तरह से आपने क्या करना है, इस पूरे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। तो ये थे आपके NCERT question answers. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के लिए, नई वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही, तब तक अपनी प्रिपरेशंस अच्छे से करते रहिए। Bye bye.